जय महाकाल। नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल aal mix gyan sagar आपका स्वागत है। दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज इस वीडियो में एक नया जानकारी दे रहा हूँ और यह बहुत खास मंत्र है और ख़ास विधि विधान है। मेरे इस चैनल में बहुत सारे जो हिंदू धर्म के मंत्र देवी देवताओं के बारे में बताया गया है। तो कुछ मुसलमान भाइयों लोग मुझे कॉल किए थे, उन्होंने पूछा था कि यदि आपके पास में कोई ग्रामीण मुस्लिम मंत्र हो तो ज़रूर बताएं। तो उन लोगों के लिए है और साथ में जो आप इस समय वीडियो देख रहे हैं और आप लोग के लिए है। आज मैं इस वीडियो में आपको jaal fas mantra होता है, इसके बारे में पूर्ण विधि विधान समझाऊंगा। यह जो है मंत्र और जो विधि और साधना बताऊंगा, इसको जो है आप बिना गुरु के निर्देश के बिना या साधना या परिक्रमा ना करें। यदि आप जानकार ना हो, आपको पूर्ण रूप से जानकारी ना हो, तो इसको ट्राई मारने के उद्देश्य से या प्रयोग करके देखने मात्र से उपयोग विचार करके यह जो है साधना या मंत्र का उपयोग ना करें। यदि आप बिना गुरु के सानिध्य में या फिर जानकार व्यक्ति ना हो तो साधना करेंगे तो उसकी जिम्मेदारी मैं और मेरे चैनल नहीं लेगा, आप स्वयं का होगा। क्योंकि यह जो मंत्र प्रयोग है ये तुरंत रिजल्ट दिखाई देता है और तुरंत प्रभाव होता है। इसलिए आप इनको एक बार आज्ञा ले लें, सानिध्य में रह करके करें, क्योंकि कुछ भी अगर मान ले जाए गुरु के सानिध्य में करेंगे तो कुछ बिगड़ जाता है या कुछ हो जाता है तो उसको जो है गुरु संभाल लेता है। इसलिए तो जितने भी मेरे साधक बंधु हैं उन लोगों के लिए खास जानकारी, यह जो है jaal fas mantra है क्या चीज़। jaal fas mantra वह है जिस तरह से तालाब में मछली कहाँ पे है ये पता नहीं चलता, लेकिन जाल को फेंक करके वहाँ का मछली को पकड़ लिया जाता है। उसी तरह मंत्रों में एक jaal fas mantra कहा जाता है, जिसमें किसी भी भूत प्रेत, मरी मसान, जिन जिन्नाद, बैताल को बांध करके ला लिया जाता है और किसी के शरीर से निकाल दिया जाता है। इसमें किसी के शरीर में चौकी भी लगा दिया जाता है और किसी के यदि चौकी बैठा दिया गया हो तो उनको भी हटा दिया जाता है। और इसको किस तरह प्रयोग करते हैं इसको ध्यान से सुनिए। आप मान ले जाए कोई भी सिद्धि कर रहे हो, आपने कई बार प्रयास किया लेकिन वो प्रत्यक्षीकरण नहीं हो रहा है, तब जब तब आप जाल मंत्र का प्रयोग करते हैं, क्योंकि जो सफल जानकार व्यक्ति हैं उनके पास में यह मंत्र होता है। विचार आता है कि उनसे यह सिद्धि हो जा रहा है, हमसे क्यों नहीं हो रहा है, तो उनके पास ज़रूर हो ना हो जाल मंत्र होगा। तो वही मंत्र जो गुप्त मंत्र है, इसको हर कोई नहीं बताता, लेकिन मैं आप लोग को आज पहली बार आपके अनुग्रह पर मैं यहाँ बता रहा हूँ। इस मंत्र को पहले सिद्ध करना होता है। इसका सिद्ध करने का विधि विधान आप यह जो है मुस्लिम मंत्र है, इसलिए इसको किसी भी गुरुवार के दिन रात्रि में 10 बजे से 11 बजे के मध्य या फिर शुक्रवार की रात्रि को 10 बजे से 11 बजे के मध्य में इस मंत्र की साधना की जाती है। और यह एक दिन का साधना है।
और इसको किसी भी एक माह में एक दिन आता है जिस दूज का चांद, उस दिन आप इसको चांदनी के नीचे में आप बैठ करके या फिर घर में इसको बैठ करके सिद्ध किया जाता है। जिस समय आप ये मंत्र को सिद्ध करेंगे उस समय लोभान का अगरबत्ती जलते रहना चाहिए और नीचे में सफ़ेद या फिर हरे कलर का चटाई होना चाहिए और आप आपका वस्त्र जो है सफ़ेद कलर का हो और सिर में सफ़ेद रुमाल या कपड़ा होना आवश्यक है। आप बैठ जाएं और लोभान की अगरबत्ती जला लें या लोभान का जो है धुनी दे दें और यह लगातार जलते रहना चाहिए। और इस मंत्र इस मंत्र को इकतीस बार या फिर इकतालीस बार जाप करने से, पाठ करने से यह जो है मंत्र सिद्ध हो जाता है। सिद्ध करते समय में मिठाई भी आप साथ में रख लें और मिठाई को जल में प्रवाह कर दें। अब यह मंत्र सिद्ध हो जाएगा। अब इसको प्रयोग कैसे करना है दोस्तों, जब भी आप इनका प्रयोग करेंगे उस समय किसी के शरीर में मान लीजिए चौकी बुलाना है, तब आपको उनको लोभान लेना है और आग में लोभान आपको डालना है। जिस व्यक्ति के शरीर में चौकी बुलाना होता है उसका नाम लेकर के और उसके माता जी का नाम लेकर के आप जो है मंत्र पढ़ के 21 बार मंत्र पढ़ेंगे और होम देंगे। जैसे ही आप 21 बार या फिर 7 बार या फिर 11 बार इसको पढ़ा जाता है, जैसे ही होम देंगे उसी उसी क्षण उसके शरीर में हाजिरी आना आरंभ हो जाएगा। भूत प्रेत किया करा है वो उसके शरीर में आना आरंभ हो जाएगा। वह जो है हाजिरी <coughs> हिलने लगे, जिस तरह से माता आता है उसी तरह से यह हो गया। और आपको उसी मंत्र से फिर मंत्र पढ़ते हुए उसके शरीर से उतारा करके जाल मंत्र से फिर उसको वापस कर दिया जाता है। यहाँ पे ध्यान रखें, जब तक आप सफल जानकार ना हो तो यह जो है मंत्र प्रयोग करके ना देखें। मान ले जाए आपने कहीं पे सिद्धि किया और आपके लाख प्रयत्न के बाद में नहीं आ रहा है, तब इस जाल मंत्र का प्रयोग किया जाता है। और भूत प्रेत नहीं आ रहा है तो आप इस जाल मंत्र से कह करके सैयद बाबा से दुआ करके उनको जो है मंत्र का प्रभाव इतना है कि उसको कहीं भी रहे, जहाँ तक यह मंत्र चला वहाँ तक उसको पकड़ करके वहाँ पे हाजिर कर दिया जाता है। इतना यह उग्र प्रभाव दिखाता है। दोस्तों यह मंत्र है, गुप्त मंत्र है। आप लोग के जन ही जन कल्याण के उद्देश्य से मैं यह जानकारी बता रहा हूँ। और इनको जो है गुरु के आदेश पर, और यदि आप जानकार व्यक्ति हों, चौकी लगाने में चौकी हटाने का पूर्ण जानकारी हो या फिर प्रत्यक्षी करने के आगे पीछे पूर्ण जानकारी हो, तभी इस मंत्र प्रयोग करें, अन्यथा ना करें। इसी इसी तरह से मैं और आप लोग को जानकारी जो जन कल्याण उद्देश्य हो उसके हिसाब से आप लोग को जानकारी देते रहूँगा। यह अगर जानकारी आपको अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर कर देना और मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल बेल आइकन उसको प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर कर लेना, ताकि जब भी कब वीडियो बनाऊँ उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स तो एक बार ज़रूर चेक करें कभी भी। अब बात करके इसके मंत्र, मंत्र क्या है? मंत्र मैं आराम से बोलूँगा ताकि आप लोग को अच्छी तरह समझ में आए। मंत्र इस प्रकार है। चल सैयद कमाल के बान, जिसका चले निकले प्राण, जाल महाजाल मारे जाल, बुन फांस के आए, भूत को प्रेत को मरी को मसान को, एक बुनन के सोलह जाल, फांस फांस आए भूत बैताल चल सैयद चल, तेरे चलने की शक्ति दुहाई पांचों पीर की छू। इसी मंत्र को आपको सिद्ध करना है और इसी मंत्र को प्रयोग करना है। ध्यान रहे, यदि मेरे को समझाने में अगर किसी प्रकार का कोई बात रह जाता है, आप समझ नहीं पाते हैं, तो नीचे कमेंट जरूर करें, मैं इस कमेंट का ज़रूर रिप्लाई करूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक्स, जय महाकाल।